नमस्कार साथियों, मैं योगेश गुप्ता एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Pathshala railway exam में। बच्चों कैसे हैं सब लोग, है ना? फटाफट जल्दी से एक बार लाइव आ जाइए। और जैसा कि आप लोग को पता है कि मैंने Mechanical Trade Special, अगर आपका भी आईटीआई, डिप्लोमा या बीटेक है और आप लोग alp technician का फॉर्म भर रहे हैं, चाहे वो ओपन भर्ती हो या फिर जीडीसी, तो बच्चों जितने भी मैकेनिकल ट्रेड से संबंधित ट्रेड है, जैसे कि हमारा फिटर हो गया, टर्नर हो गया, मशीनिस्ट हो गया, डीजल मैकेनिक हो गया, वेल्डर हो गया, आरईसी हो गया, मतलब जितने भी मैकेनिकल ट्रेड से संबंधित ट्रेड है, ओके, ट्रैक्टर मैकेनिक व्हीकल हो गया, हीट इंजन हो गया, उन सभी के लिए मैं डेली आपको टॉप फोर्टी क्वेश्चन सॉल्व कराता हूं, जिससे कि आपका ट्रेड भी मजबूत होता रहे। हालांकि ट्रेड में आपको पचहत्तर में से सत्ताईस नंबर लाने हैं, लेकिन कई बार हमारे पास सत्ताईस नंबर भी नहीं आ पाते हैं और हम ट्रेड में फेल हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा सिलेक्शन रुक जाता है। बच्चों इस वीडियो के थ्रू, इस क्लास के थ्रू मैं आपकी गारंटी लेता हूं कि मैं आपका ट्रेड निकलवा दूंगा, है ना। चलिए तो आज का हम पहला क्वेश्चन शुरू करेंगे, देखेंगे आज का पहला क्वेश्चन क्या है। बच्चों ये रहा आज का पहला क्वेश्चन, इसमें हर तरह के ट्रेड के क्वेश्चन मिलेंगे, ध्यान रखिएगा। सवाल देखिए, और जनरल ट्रेड के ज्यादा क्वेश्चन होंगे, क्योंकि जब आप पचहत्तर क्वेश्चन का पेपर देते हो तो उसमें लगभग तीस से पैंतीस क्वेश्चन जनरल ट्रेड के आते हैं, जो हर एक को आना ही चाहिए। तो मैं ये कोशिश कर रहा हूं कि मैं आपका पहले तो वो जो तीस पैंतीस नंबर का वाला पूरा पोर्शन होता है जनरल ट्रेड वाला, वो कवर करा दूं, है ना। चलो पहला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है। अस्टेनाइट, बेदाग इस्पात और खाली जगह लिखा हुआ है कि बताइए क्या होता है, है ना। बच्चों मैं आपको पहले एक बात बता दूं, एक स्टेनलेस स्टील बड़ा फेमस होता है, ये, ये सबसे जनरल क्वेश्चन होता है, ये फेरस मटेरियल का क्वेश्चन है और फेरस मटेरियल सारी ट्रेडों में आता है। हम्म बच्चों आपने एक स्टील का नाम सुना होगा, उस स्टील को बोला जाता है अठारह बटे आठ स्टेनलेस स्टील, नाम सुना है ना। तो बच्चों एक स्टील ये होता है अठारह बटे आठ स्टेनलेस स्टील। तो ध्यान रखना इस अठारह बटे आठ स्टेनलेस स्टील में एक मतलब होता है, क्या मतलब होता है सर? बच्चों ये जो अठारह है ना, इस अठारह परसेंट का मतलब होता है कि अठारह परसेंट होगा क्रोमियम, अठारह परसेंट क्या होगा क्रोमियम। और याद रखना बाकी बचा जो आठ परसेंट है वो बताइए क्या होगा, निकेल होगा। ओके, तो अठारह परसेंट क्रोमियम होगा, आठ परसेंट निकल होगा, डेट is called अठारह बटे आठ स्टेनलेस स्टील। तो इसका सही उत्तर बताइए किसके साथ जा रहा है। तो अब देखो अठारह और आठ ढूंढना है आपको, तो अठारह परसेंट क्रोमियम, आठ परसेंट निकल, ये देखिए ऑप्शन नंबर सी हमारा इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। आप देख पा रहे हैं ऑप्शन नंबर सी हमारे इस सवाल का सही आंसर है, है ना। समझ में आ गया होगा। इसी तरह से एक स्टेनलेस स्टील भी बहुत ज्यादा पूछा जाता है सर, उसको बोलते हैं हम लोग अठारह चार एक। सर अठारह चार एक ये हमारा हाई स्पीड स्टील होता है, हाई स्पीड स्टील। याद रखना इस अठारह चार एक में अठारह परसेंट बताइए क्या होता है, टंगस्टन होता है, चार परसेंट बताइए क्या होता है, क्रोमियम होता है, एक परसेंट बताइए क्या होता है, वेनेडियम होता है। और कई बार इसमें कार्बन की मात्रा भी पूछी जाती है, तो कार्बन की मात्रा होती है जीरो पॉइंट सेवन परसेंट।
ठीक है बच्चों, तो कोई भी परसेंटेज पूछा जाए तो आप याद रखिए कि हाँ किसमें कितना परसेंटेज होता है। नेक्स्ट आइए बताओ। अब ये देखो, ये हमारा जनरल इंजन का सवाल है। यदि डीजल इंजन में पेट्रोल का प्रयोग किया जाए तो बताइए इंजन क्या होगा, है ना। ये बड़ा कॉमन सवाल है कि डीजल इंजन में पेट्रोल यूज करो तो क्या होगा, पेट्रोल इंजन में डीजल यूज करो तो क्या होगा। उससे पहले मैं कुछ आप बातें आपको बता दूं। देखो, आपने सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर एसआईटी सुन रखा है। एसआईटी का पूरा नाम बताइए क्या होता है। अगर मैं पूछूं एसआईटी का पूरा नाम क्या है, तो बच्चों एसआईटी ना एक बहुत जनरल वर्ड है और बहुत ज्यादा बार पूछा भी जाता है। सर इसका पूरा नाम होता है सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर। तो सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर ये हमारा एसआईटी है। बच्चों याद रखना, अगर मैं पेट्रोल की बात करता हूं कि बताइए पेट्रोल का एसआईटी कितना होता है, और मैं बात करता हूं डीजल का, आप लोगों को पेट्रोल और डीजल इन दोनों के एसआईटी याद होने चाहिए कि भाई पेट्रोल का कितना होता है, डीजल का कितना होता है। ठीक है, तो याद रखना जब भी कभी मैं पेट्रोल की बात करता हूं तो पेट्रोल का जो एसआईटी होता है सर वो 350 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, और डीजल का ध्यान रखना एसआईटी कितना होता है 250 डिग्री सेंटीग्रेड। ओके, तो दोनों याद हो रहे। अब मुझे आंसर ये देना है कि पेट्रोल में डीजल मिला दे तो क्या होगा। हम्म, जैसे कि मान लीजिए थोड़ी देर के लिए कि मेरे पास ये एक इंजन है और ये इंजन है पेट्रोल इंजन, मतलब सब कुछ पेट्रोल का है, लेकिन हमने इस इंजन को चलाने के लिए बताइए इसमें क्या मिला दिया सर, इसमें मिला दिया डीजल। तो बच्चों अगर पेट्रोल इंजन में हमने डीजल मिला दिया और डीजल का एसआईटी देखिए 250 है, इसका मतलब कि जब सक्शन कंप्रेशन होगा तो आपका डीजल पहले जल जाएगा, और पहले जल जाएगा तो एक घटना घटित हो जाती है जब पेट्रोल में डीजल मिलाते हैं, है ना, और वो घटना होती है कि प्री इग्निशन हो जाता है। क्या हो जाता है बच्चा? प्री इग्निशन हो जाता है, और प्री इग्निशन हो जाता है, इंजन चलेगा नहीं। आपको आंसर बताना है कि इंजन चलेगा नहीं, तो ये उस समय आंसर बताना है जब पेट्रोल इंजन में डीजल मिलाया जा रहा हो, ना रखिएगा। लेकिन अगर डीजल इंजन में पेट्रोल मिलाया जा रहा है, जो कि सवाल था, तो जब डीजल इंजन में पेट्रोल मिलाया जाता है तो पेट्रोल, डीजल इंजन में पेट्रोल मिलाने से इंजन चलता तो जरूर है, लेकिन अपस्फोटन और नॉकिंग के साथ चलता है। इसीलिए इस सवाल का सही आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ, रन विद हाई नॉकिंग, है ना। तो दोनों क्वेश्चन के आंसर आई होप आपको क्लियर हो रहे होंगे कि क्या उत्तर देना है, कब कौन सा उत्तर देना है, है ना। नेक्स्ट आइए बताओ, तीसरा, जब दो वाल्व खुली अवस्था में होते हैं, हैं, खुली अवस्था में होते हैं, तो बताइए हम लोग कौन से टर्म का प्रयोग करते हैं। What is the term use to refer when the both valve are open position, है ना। देखो मैं आपको बताऊं, देखो कुछ टर्म सुनिए बच्चों, लीड वर्ड कब यूज किया जाता है, लेड वर्ड कब यूज किया जाता है। ये लेड होता है, है लीड और लेड। सर लीड का मतलब होता है जब वाल्व पहले खुले, हम्म, वाल्व का समय से पहले खुलना उसे बोलते हैं लीड।
लैग वर्ड का यूज तब करते हैं जब वाल्व बाद में खुलता है। तो बाद में खुलने के लिए हम लोग लैग वर्ड का प्रयोग करते हैं, और याद रखना पहले खुलने के लिए हम लोग लीड वर्ड का प्रयोग करते हैं। अच्छा सर, उसके बाद याद रखिएगा जब दोनों वाल्व एक साथ ओपन होते हैं, मतलब एग्जॉस्ट वाल्व भी ओपन है, इनलेट वाल्व भी ओपन है, जब दोनों वाल्व एक साथ ओपन होते हैं तब हम लोग वहां यूज करते हैं ओवरलैप। तो ओवरलैप पीरियड या ओवरलैप एक ऐसा वर्ड होता है जो तब यूज किया जाता है जब बोथ वाल्व आर ओपन, जब दोनों वाल्व जो है हमारे ओपन होते हैं, हम्म, तो वहां बताइए हम लोग कैसा वर्ड यूज करते हैं सर, वहां यूज करते हैं हम लोग ओवरलैप पीरियड, है ना। तो दोनों वाल्व ओपन हो गए तभी हमारा ओवरलैप वाला वर्ड यूज किया जाता है। बच्चों जब ये दोनों वाल्व एक साथ ओपन होते हैं ना, तो एक तरफ से नया चार्ज अंदर आता है तो दूसरी तरफ से पुरानी वाली जली हुई गैसें बाहर जाती हैं, हैं? इसी क्रिया को अपमार्जन कहते हैं। तो कई बार क्वेश्चन आ जाएगा कि बताइए अपमार्जन कब होता है, तो कहना अपमार्जन सर तब होता है जब दोनों वाल्व एक साथ खुले होते हैं, ठीक है। तो जब दोनों वाल्व एक साथ खुले होते हैं उस स्थिति का बताइए नाम क्या नाम से जाना जाता है, ओवरलैप पीरियड बोलते हैं, है ना। चलो नेक्स्ट, ओके, पिस्टन क्लियरेंस का बताइए मान क्या है। इन्होंने बोला है अगले क्वेश्चन में पिस्टन क्लियरेंस का मान क्या है। जैसे कि मान लीजिए तुम्हारे पास ये कोई पिस्टन है, सॉरी सिलेंडर है, और सिलेंडर में मैंने ये लगाया पिस्टन, सिलेंडर में मैंने ये क्या लगाया पिस्टन। बच्चों हमेशा इस बात को याद रखना, सिलेंडर और पिस्टन के बीच में कुछ ना कुछ क्लियरेंस, कुछ ना कुछ गैप जरूर रहता है। अरे ये देखो, ये गैप इसलिए रहता है ताकि पिस्टन जो है चलते समय घिसे नहीं। अरे पिस्टन घिस गया ना तो बहुत दिक्कत है। तो याद रखना इंजन के केस में ये जो गैप हम लोग रखते हैं वो point zero two five M M से लेकर point zero two five M M से लेकर zero point one M M के बीच रखते हैं। ओके, तो ये गैप का मान याद कर लेना सब लोग कि पिस्टन और सिलेंडर के बीच में जो गैप होता है वो point zero two five M M से लेकर जीरो पॉइंट वन एम एम रखते हैं। ये हमारा याद करने वाला डेटा है। ओके, तो ऑप्शन नंबर बताइए किसके साथ जाएगा, बी। हालांकि आपके मन में सवाल होगा कि अगर ये गैप रहेगा तो पावर का तो लीक हो जाएगा। बच्चों पावर के लीकेज को रोकने के लिए हम लोग यहाँ पर पिस्टन पिन लगा देते हैं, हैं सॉरी पिस्टन पिन नहीं बोलते, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग रिंग। तो यहां पर बताइए हम लोग क्या लगा देते हैं, पिस्टन रिंग लगा देते हैं। ऊपर वाली दोनों रिंगों को बोला जाता है कॉम्प्रेशन रिंग। ऊपर वाली जो दो रिंग है उस दोनों रिंग का बताइए नाम क्या होता है, कॉम्प्रेशन रिंग, ध्यान रखना। और जबकि नीचे वाली जो रिंग है सर बताइए उस रिंग का नाम क्या होता है, तो सर उसको हम बोलते हैं ऑयल रिंग।
तो ये गैप को रोकने के लिए, मतलब पावर के लीकेज को रोकने के लिए हम रिंग का इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो फिलहाल आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। गैप जरूर याद कर लेना, point zero two five M M से पॉइंट जीरो वन एम एम। ये लीजिए सर, ये सवाल देखो रिविटिंग का सवाल है कि प्लेट की मोटाई और रिवेट के व्यास के बीच क्या संबंध है। ओके, प्लेट की मोटाई। तो बच्चों आपने रिवेट वाला केस समझा होगा, पढ़ा भी होगा। जैसे कि मान लीजिए ये हमारे पास पहली प्लेट है और ये हमारे पास दूसरी प्लेट है। जब दोनों प्लेट को हम लोग जोड़ते हैं ना, तो जोड़ते समय हम बीच में क्या लगा देते हैं सर, हम लोग बीच में लगा देते हैं रिवेट। ओके, तो इन दोनों प्लेट को जब हमें जोड़ना होता है दोस्त मेरे, तो जोड़ते समय हम दोनों प्लेट के बीच बताइए क्या फिट कर देते हैं सर। जोड़ते समय दोनों प्लेट के बीच में हम लोग रिवेट फिट कर देते हैं। रिवेट इस तरह से फिट की जाती है। ये क्या हुआ यार, ओके फिर से बना देते हैं, ये देखो ऐसे, है ना। तो दोनों प्लेट को जोड़ते समय हम लोग बताइए क्या फिट कर देते हैं सर, रिवेट फिट कर देते हैं, है ना। रिवेट एक सॉफ्ट मटेरियल की बनाई जाती है। तो बच्चों ध्यान रखना, रिवेट का व्यास निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, तो कहना रिवेट के व्यास निकालने का फॉर्मूला यानी कैपिटल स्मॉल डी निकालने का फॉर्मूला होता है six under root T. T यहां प्लेट की मोटाई होती है। अरे मैं पूछूं टी क्या है, तो कह देना टी हमारी प्लेट की मोटाई है। टी हमारा प्लेट की क्या है सर, टी हमारी प्लेट की मोटाई है। और बताइए किसमें है, एमएम में है। तो प्लेट की मोटाई टी एमएम में रखिए, आपको पता चल जाएगा कि रिवेट का डायमीटर क्या रखना है, है ना। सर ये फॉर्मूला जो है एक साइंटिस्ट ने दिया था, उसका नाम था अनविन। तो कई बार हम लोग इसको अनविन फॉर्मूले के नाम से भी जाना जाता है। तो अनविन फॉर्मूला डी बराबर सिक्स अंडर रूट टी, ये हमारा रिवेट का व्यास बताता है। ऑप्शन नंबर डी के साथ जाने वाला है, है ना। रिवेट वाले टेस्ट का सवाल है। नेक्स्ट आइए, ओहो ये वाला सवाल देखिए वेल्डिंग का है। सवाल देखिए क्या है, ऑक्सी एसिटिलीन गैस वेल्डिंग में पूर्ण दहन हेतु एसिटिलीन के प्रति यूनिट मात्रा के लिए कितने ऑक्सीजन की आवश्यकता होगी, है ना। प्रति यूनिट मात्रा के लिए कितने ऑक्सीजन की आवश्यकता होगी, इन्होंने ऑक्सीजन के लिए पूछा है, बताइए, है ना। बच्चों पूर्ण दहन, पूर्ण दहन का मतलब क्या होता है उसे सुनिए। जैसे कि मान लीजिए मेरे पास क्या है सर, मेरे पास मान लीजिए ये हमारे पास है एसिटिलीन, और एसिटिलीन का मुझे पूर्ण दहन कराना है ऑक्सीजन के साथ। तो बच्चों पूर्ण दहन का मतलब ये है कि जो उसमें कार्बन होगा वो कार्बन डाइऑक्साइड बनकर निकलेगा। कार्बन क्या बनकर निकलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड। तो दो कार्बन है इसलिए दो कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा। हम्म सर यहाँ दो हाइड्रोजन है, तो दो हाइड्रोजन है इसका मतलब एच टू ओ निकलेगा।
अब आप रिएक्शन को बैलेंस कर दो। तो बच्चों देखो हर एक चीज बैलेंस है, ऑक्सीजन बैलेंस नहीं होगा। यहाँ दो एक दो चार और एक पांच, पांच ऑक्सीजन इधर है तो उधर भी पांच करना होगा और इधर पांच करना होगा, तो बताइए कितने का मल्टीप्लाई करना होगा, पांच बटे दो का, है ना। तो ऑक्सीजन की जो मात्रा होगी वो पांच बटे दो होगी। एसिटिलीन के पूर्ण दहन के लिए ऑक्सीजन की मात्रा पांच बटे दो होगी और बच्चों पांच बटे दो को ही हम लोग क्या लिख सकते हैं, ढाई भी लिखा जा सकता है। इसीलिए इस प्रश्न का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी के साथ जाना चाहिए, ढाई के साथ जाएगा, है ना। आसान है ना। तो किसी भी चीज के पूर्ण दहन के लिए उसकी कितनी मात्रा ऑक्सीजन की चाहिए वो हम बाई रिएक्शंस निकाल सकते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट, ओके, ये हमारा सवाल है लेथ मशीन का। लेथ मशीन आपने सुना होगा। सवाल देखिए क्या है बच्चों, लेथ मशीन में एक प्रोसेस किया जाता है, उस प्रोसेस का नाम होता है टेपर टर्निंग। नाम सुना है ना? तो ध्यान रखना, लेथ मशीन में एक ऑपरेशन किया जाता है बच्चा, उस ऑपरेशन का नाम होता है टेपर टर्निंग, है ना। सर टेपर टर्निंग क्या होती है? सर टेपर टर्निंग का मतलब होता है कि जब एक तरफ का जॉब का व्यास ज्यादा हो और दूसरे तरफ व्यास कम हो, देखो ऐसे, तो ये जो ऑपरेशन किया जाता है that is called taper turning. हम्म, इसमें एक तरफ का डायमीटर D1 है, दूसरे तरफ का डायमीटर D2 होता है, और यहां से लेकर यहां तक की जो लंबाई है बच्चों, उस लंबाई को हमने L कह दिया। तो कई बार तुमसे टेपर एंगल का फॉर्मूला भी पूछता है कि भैया टेपर एंगल क्या है, तो कह देना टेपर एंगल टेन थीटा बराबर फॉर्मूला होता है दोस्त मेरे D1 माइनस D2, बड़ा वाला डायमीटर माइनस छोटा वाला डायमीटर डिवाइड बाई 12। तो ये हमारा कह सकते हो टेपर एंगल का भी फॉर्मूला होता है, है ना। तो बट इन्होंने ऐसा कुछ नहीं पूछा। सवाल क्या है, एक घुमावदार वस्तु के लिए वस्तु की लंबाई 200 mm है। देखो वस्तु की लंबाई इन्होंने कह दिया 200 mm है, फिर कह दिया कि जो टेपर है सर, टेपर, वो टेपर कितना है, तो टेपर दिया है 1 इन 100। इसको कई बार हम लोग 1 इन 50, 1 इन 100 ऐसे पढ़ते हैं। तो टेपर दिया है 1 इन 50, 50, 1 इन 50 का मतलब समझो, टेपर का मतलब क्या होता है 1 इन 50। जैसे लिखा है टेपर 1 इन 50 है, मतलब 50 mm की लंबाई में, 50 mm की लंबाई में बताइए टेपर कितना होगा सर, टेपर होगा 8 mm। 50 mm की लंबाई में टेपर होगा 8 mm, ये इसका मतलब होता है 50 mm की लंबाई में 8 mm का टेपर, है ना। यानी जो एक्स्ट्रा पार्ट है वो 8 mm होगा। तो इसको कैसे देखेंगे, मतलब जैसे कि मान लो ये टेपर मैं इसमें दिखाना चाहता हूं तो क्या कहोगे, तो कहना 50 की लंबाई में जो एक्स्ट्रा पार्ट होगा, एक्स्ट्रा पार्ट का मतलब D1 माइनस D2, वो हमारा 8 होगा, ठीक है। तो जो एक्स्ट्रा होता है 50 mm की लंबाई में, डेट इज कॉल्ड टेपर। अब आगे देखिए, फिर बोला जा रहा है तो टेपर प्राप्त करने के लिए टेल स्टॉक, पच स्टॉक के लिए आवश्यक सेट ओवर बताइए, कितना सेट ओवर होना चाहिए। अब सुनो ध्यान से, सेट ओवर का फॉर्मूला क्या होता है ध्यान सुनना बच्चों, याद रखना टेपर टर्निंग करने के तीन मेथड होते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं टेपर टर्निंग करने के कितने मेथड होते हैं तो कहना तीन। कौन कौन सा पहला मेथड होता है? सर पहला मेथड होता है जिसको हम बोलते हैं टेपर अटैचमेंट द्वारा। ध्यान रखना ये पहला मेथड होता है जिसमें हम टेपर अटैचमेंट लगाकर टेपर टर्निंग करते हैं, है ना। दूसरा मेथड सुनिए सर, टेपर टर्निंग करने का दूसरा मेथड होता है टेल स्टॉक ऑफसेट मेथड, है ना। एक होता है टेल स्टॉक ऑफसेट। बच्चों टेल स्टॉक ऑफसेट मेथड में हम लोग अपने टेल स्टॉक को साइड में खिसका लेते हैं, है ना। तो ये टेल स्टॉक ऑफसेट वाले मेथड की बात कर रहा है। और याद रखना जब टेल स्टॉक ऑफसेट वाला मेथड आता है बच्चा तो उसमें सेट ओवर यानी टेल स्टॉक को कितना खिसकाना है, है टेल स्टॉक को कितना खिसकाना है, उसके लिए बच्चों एक फॉर्मूला होता है। सर क्या फॉर्मूला होता है? है फॉर्मूला होता है यहां पर L इंटू के या कैपिटल L इंटू के लिखिएगा, कैपिटल L इंटू के, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। यहां ये कैपिटल L दिया गया है, कैपिटल L दिया गया है, ओके, क्योंकि ये वस्तु की लंबाई है, तो कैपिटल L इंटू के ये फॉर्मूला होता है। बट ये के क्या है? तो के को ही कहते हैं टेपर, लेकिन के का मान क्या होता है? तो याद रखना के का मान जब इस तरह से दिया जाए ना तो के का मान सीधा सीधा एक बटे पचास रख दो, बस। के का मान एक बटे पचास रख दीजिए, डायरेक्ट है, है ना। के का मान कितना रखना? एक बटे पचास। एक्चुअली मैं फॉर्मूला जो होता है, मैं यहाँ पर एक काम करता हूं, मैं पूरा पूरा बता देता हूं, पूरा बता देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। देखो सेट ओवर निकालने का फॉर्मूला होता है capital L into D one minus D two divide by two L, ये फॉर्मूला होता है टेपर निकालने का, सेट ओवर निकालने का ये फॉर्मूला होता है, है ना। बट मैं आपसे पूछूं कि अगर ये फॉर्मूला है तो के क्या यूज करते हैं? के का फॉर्मूला ये होता है D one minus D two divide by L, ये होता है के, ये होता है के। और ये जो वैल्यू दी जाती है one in taper one in fifty, यही हमारा के माना जाता है, तो के बराबर हो जाएगा एक बटे पचास। अब वैल्यू को पुट करेंगे तो एल बराबर दो सौ, एल बराबर दो सौ, टू को बाहर ले लीजिए और D one minus D two, D one minus D two बटे एल, ये हमारा एक बटे पचास हो जाएगा, ये हमारा एक बटे पचास, ओके। तो फिर बताइए आंसर किसके साथ जाएगा? सर आंसर जाएगा दो एम एम के साथ, यानी टेल स्टॉक का जो सेट ओवर होगा वो दो एम एम होगा, है ना। शुरुआत में मिस्टेक से मैंने यहाँ पर ट्वेल्व बता दिया था, वो गलत था, ठीक है। तो ध्यान रखना सेट ओवर निकालने का फॉर्मूला होता है capital L into D one minus D two बटे टू एल, ये होता है। और याद ये रखना है कि के को क्या मानना है, D one minus D two divide by L मानना है, या फिर डायरेक्ट आपके यहां से रख सकते हैं, वैल्यू को पुट किया, हमारा सेट ओवर निकलाया कि हमें टेल स्टॉक को कितना सेट करना है, है ना। तो टेल स्टॉक की सेटिंग एक तो हमारे टेपर पे निर्भर करती है कि कितना टेपर देना है, दूसरा इस बात पे भी निर्भर करेगी कि हमारा जो जॉब है उसकी लंबाई कितनी है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बताइए किसके साथ जाने वाला है, बी वाले उत्तर के साथ जाने वाला है। नेक्स्ट आइए, आठवां नंबर बच्चों, आठवां नंबर सवाल तो थोड़ा गौर से देखिए। A tool used in shaper, shaper में बताइए कौन सा है, ये तो आसान है यार, इसमें कुछ नहीं है। दोनों याद कर लो, सेपर, प्लेनर है, मैं बता रहा हूं आपको, याद कीजिए, ध्यान रखना, सेपर, प्लेनर, उसके अलावा स्लॉटर, सेपर, प्लेनर, स्लॉटर, इन सभी में ध्यान रखना हम लोग कौन से टूल को यूज करते हैं सर, इन सभी में हम लोग यूज करते हैं सिंगल पॉइंट कटिंग टूल, यानी ऐसा टूल यूज करते हैं जो एक पॉइंट से कटाई करता है। तो एक पॉइंट से कटाई करने वाले टूल हमारा सिंगल पॉइंट कटिंग टूल कहलाता है और इन सभी में हम लोग सिंगल पॉइंट कटिंग टूल का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन नंबर सी के साथ जाना। मल्टी पॉइंट कटिंग टूल्स भी होते हैं, जैसे कि grinding tool multi point cutting tool है, hexa blade multi point cutting tool है, है ना। चलो नेक्स्ट आइए, बताओ नौवां नंबर पढ़िए बच्चों। नौवां नंबर ये है कि फोर स्ट्रोक इंजन में जब एक्चुअल वाल्व खुलता है तो बताइए कितनी देर के लिए खुलता है। तो क्रैंकशाफ्ट का कोणीय विस्थापन क्या, एक्चुअल वाल्व। देखो फोर स्ट्रोक इंजन पढ़िए तो फोर स्ट्रोक इंजन में आपको ये पढ़ाया जाता है, वहां पर एक वाल्व टाइमिंग डायग्राम होता है। वाल्व टाइमिंग डायग्राम में ऊपर टीडीसी होता है, नीचे बीडीसी होता है, है ना। तो बच्चों होता क्या है कि जब भी कभी हम लोग अपने फोर स्ट्रोक इंजन में वाल्व को खोलते हैं तो वो हमेशा टीडीसी के पहले खोलते हैं, है ना। टीडीसी के पहले अपने वाल्व को ओपन करते हैं और 180 से ज्यादा एंगल के बाद हम अपने वाल्व को बंद करते हैं। ओके, तो ये देखो खोलना होता है इनलेट वाल्व को टीडीसी के पहले, बंद करना होता है बीडीसी के बाद। तो एंगल अगर थोड़ा गौर से देखिए तो इतना एंगल तो 180 हुआ और ये एंगल 180 से ज्यादा भी हो गया। तो इनलेट वाला हमारा कह सकते हो 180 डिग्री से ज्यादा एंगल तक खुलता है एक्चुअल में। ये एक्चुअल वाली कंडीशन है, आइडियल वाली नहीं। आइडियल वाली में तो 180 बताना है, ठीक है। तो इनलेट वाल्व का खुलना हम्म कितने समय के लिए रहता है, 180 डिग्री से ज्यादा एंगल के लिए रहता है। नेक्स्ट, ओहो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आप इसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट करो। पिछली बार इसका फुल फॉर्म भी पूछा गया था alp technician के एग्जाम में, है ना। देखो प्रश्न में लिखा हुआ है कि एमपीएफआई, आप देखो नाम बच्चा इसका ना पिछली बार फुल फॉर्म पूछा गया था कि एमपीएफआई का पूरा नाम क्या होता है। हम्म सर इसको पता किस नाम से जानते हैं एमपीएफआई को? इसको बोलते हैं मल्टी पॉइंट। सर इसको बोला जाता है मल्टी पॉइंट और आगे होता है fuel injection. Sir multi point fuel injection system, ये हमारे एमपीएफआई का पूरा नाम होता है, multi point fuel injection system, है ना। अगर यहीं पर एसपीएफआई लिखा होता, क्या एसपी, तो वो single point fuel injection system हो जाता। बच्चों इन्होंने बोला है कि निम्न में से कौन सा एमपीएफआई पेट्रोल इंजन का भाग नहीं है।
है ना। बच्चों आपको बता दें फ्यूल इंजेक्टर, अब आपके मन में आया रहा पेट्रोल इंजन में इंजेक्टर तो नहीं होता। बच्चों बिल्कुल सही बात है, नहीं होता फ्यूल इंज-, ए, ए, पेट्रोल इंजन में इंजेक्टर, लेकिन जितनी भी बाइक होती है पेट्रोल इंजन में उसमें इंजेक्टर नहीं होता, याद रखिए। बच्चों जब हम लोग गाड़ियों में मल्टी, ए, मल्टी सिलेंडर यूज करते हैं तो मल्टी सिलेंडर के लिए हमें अलग अलग कार्बोरेटर लगाना पड़ेगा या सबके लिए, या फिर हम उसमें इंजेक्शन सिस्टम लगा लेते हैं। तो देखो मैं आपको बता दूं, जब आप बाइक की बात करते हो, ध्यान से सुनना, जब आप बाइक की बात करते हो, है ना, क्योंकि बाइक यानी पेट्रोल इंजन की बात कर रहा हूं, ठीक है, तो उसमें ध्यान रखना कार्बोरेटर, कार्बोरेटर और स्पार्क प्लग, ध्यान से सुनिए जो मैं बता रहा हूं, है ना, तो ये दोनों चीजें होती हैं। तो जब बाइक की बात करेंगे, बाइक के पेट्रोल इंजन की बात करेंगे तो उसमें कार्बोरेटर और स्पार्क प्लग दोनों होता है। लेकिन अगर आप कार की बात करते हैं जो पेट्रोल से चलती है, भाई कई सारी कार ऐसी भी होती है ना जो पेट्रोल से चलती है, हम्म, तो उसमें कार्बोरेटर क्या होता है, तो कहना जो पेट्रोल से चलने वाली कार है उसमें कार्बोरेटर नहीं होता, कार्बोरेटर नहीं होगा, लेकिन हाँ उसमें जो स्पार्क प्लग है वो होगा। बच्चों जितनी भी कार होती हैं जो हमारी पेट्रोल से चलती है बच्चों, उसमें कार्बोरेटर की जगह पे क्या यूज किया जाता है, इंजेक्टर का यूज किया जाता है। है कार्बोरेटर महंगा आता है ना, ध्यान रखना। तो निम्न में से कौन सा एमपीएफआई पेट्रोल इंजन का भाग नहीं है? तो कहना एमपीएफआई पेट्रोल इंजन में हम लोग कार्बोरेटर का इस्तेमाल नहीं करते, उसकी जगह पे इंजेक्टर इस्तेमाल करते हैं। इसीलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी वाले उत्तर के साथ जाएगा, कार्बोरेटर भैया इस्तेमाल नहीं करते हैं। नेक्स्ट आइए, चलो समझ में आ रहा है भाई सबको, एक बार कमेंट करके बताओ। चलो आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट देखिए क्या है अगला सवाल, देखिए क्या बोला जा रहा है। 300 आरपीएम, 3000 आरपीएम पर एक घूर्णनशील एक चतुर्स्ट्रोक पेट्रोल इंजन से प्रति सेकंड कितनी शक्ति मिलेगी? सर देखो पहले तो इंजन हमारा 4 स्ट्रोक है, और 4 स्ट्रोक इंजन में बोला जा रहा है कि बताइए कितनी पावर मिलेगी, है ना। तो बच्चों आप लोग को आप सुन लीजिए एक मिनट ध्यान से सुनिए। जैसे कि कोई भी गाड़ी मान लीजिए एन आरपीएम से चल रही है, है ना, तो बताइए उसमें पावर स्ट्रोक कितने होंगे। तो बच्चों अगर ये गाड़ी 2 स्ट्रोक इंजन है तो बताइए उसमें कितने पावर स्ट्रोक होंगे, और अगर ये गाड़ी 4 स्ट्रोक इंजन है तो बताइए उसमें कितने पावर स्ट्रोक होंगे, है ना। तो याद रखना कोई गाड़ी अगर एन आरपीएम से चल रही है तो 4 स्ट्रोक इंजन है तो उसमें पावर स्ट्रोक जस्ट आधे होते हैं, यानी एन बाई टू, और 2 स्ट्रोक इंजन है तो याद रखना उसमें पावर स्ट्रेट पावर स्ट्रोक उतने ही होते हैं जितने की कह सकते हो कि उसमें जितने की कह सकते हो उसकी आरपीएम है ये।
तो टू स्ट्रोक इंजन में पावर स्ट्रोक आरपीएम के बराबर होते हैं, फोर स्ट्रोक में आधे हो जाते हैं, है ना। अब इन्होंने प्रश्न में देखिए फोर स्ट्रोक बोला है ना, देखो how many power stroke per second shall be, या तो इसका मतलब ये हुआ कि तीन हजार का आधा करना पड़ेगा, और तीन हजार का आधा क्योंकि फोर स्ट्रोक में आधा हो जाता है, तो तीन हजार का आधा बताइए कितना हो जाएगा सर, पंद्रह सौ चला जाएगा सर, पंद्रह सौ चला जाएगा, दैट्स इट, है ना। नेक्स्ट आइए बच्चा, बोला जा रहा है कि ग्रे कास्ट आयरन में is usually welded, grey cast iron जो है कैसे वेल्डिंग की जाती है उसकी, हम्म बच्चों याद रखना कास्ट आयरन की वेल्डिंग जो है जब भी कभी आपको करना होता है तो थोड़ा ध्यान देना होता है, और स्पेशली ग्रे कास्ट आयरन, है ना। तो याद रखना जब भी कभी हमें ग्रे कास्ट आयरन की वेल्डिंग करनी है तो हम लोग कभी भी उसमें टीआईजी यानी आर्क वेल्डिंग कभी नहीं करते, हमेशा याद रखना आर्क वेल्डिंग कभी नहीं की जाती और ना ही रेजिस्टेंस वेल्डिंग की जाती है। कास्ट आयरन में ध्यान रखना हम लोग कौन सी वेल्डिंग करते हैं, गैस वेल्डिंग प्रेफर करते हैं। कास्ट आयरन में मेनली हम लोग गैस वेल्डिंग प्रेफर करते हैं, वो भी ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग, है ना। तो ध्यान रखना कास्ट आयरन में कभी भी टीआईजी यानी आर्क वेल्डिंग नहीं की जाती, गैस वेल्डिंग की जाती है। बच्चों कास्ट आयरन एक और चीज होती है, कास्ट आयरन में कभी रिवेटिंग नहीं की जाती। ध्यान रखना कई बार क्वेश्चन आया था कि क्या कास्ट आयरन में रिवेटिंग होती है, बिल्कुल भी नहीं। क्यों? क्योंकि रिवेटिंग का मतलब होता है कि आप रिवेट लगाने के लिए उसे पीटोगे, और जब भी कभी कास्ट आयरन को पीटा जाएगा तो वो अपने कई टुकड़ों में टूट जाता है, इसलिए कास्ट आयरन की कभी रिवेटिंग भी नहीं होती, है ना। सिर्फ वेल्डिंग, गैस वेल्डिंग और आ, और भी चीजें होती हैं, जैसे कि आप फॉर्मिंग प्रोसेस कर दो उसका, है ना, आप और भी चीजें हो सकती है, लेकिन रिवेटिंग नहीं होती। नेक्स्ट आइए बताइए, cetane number is measured, cetane number क्या है? आंसर दीजिए सब लोग, सीटेन नंबर क्या है? बच्चों जब आपने कहा सीटेन नंबर, क्या मुझे बताओ सीटेन नंबर क्या, तो याद करो मैंने कल भी बताया था कि सीटेन नंबर का मतलब होता है कि डीजल की क्वालिटी बताने वाला नंबर। हम्म हाँ, तो भारत में जो भी डीजल है उस डीजल की क्वालिटी बताने वाला जो नंबर होता है वो सीटेन नंबर कहलाता है। हम्म सीटेन नंबर में दो चीजों का मिश्रण होता है। कौन कौन से दो चीजों का मिश्रण होता है सर? एक होता है सीटेन और ध्यान रखना दूसरा होता है अल्फा मिथाइल नेफ्थलीन। तो अल्फा मिथाइल नेफ्थलीन और सीटेन, इन दोनों का कॉम्बिनेशन ही कहलाता है तुम्हारा सीटेन नंबर। भारत में जो डीजल यूज करते हो उसके सीटेन नंबर जो है वो 40 से 55 के बीच में होता है। भारत में जो डीजल यूज होता है उसका सीटेन नंबर 40 से 55 के बीच में होता है। तो बताइए इसका सीटेन अंक क्या हो जाएगा इसका आंसर? ये लीजिए ऑप्शन नंबर डी। ईंधन नहीं, ईंधन की प्रज्वलन क्षमता, ईंधन का calorific value, auto ignition temperature और इग्निशन क्वालिटी, जलने की क्षमता, यही सही आंसर है। फ्यूल की क्षमता बताता है ना कि हमारे पास फ्यूल कैसा है। ओके चलो आगे आइए क्वेश्चन नंबर 14।
बच्चों क्वेश्चन नंबर 14 देखिए क्या बोला जा रहा है, वर्क पीस की वह अधिकतम लंबाई क्या होती है? सर वर्क पीस की वह अधिकतम लंबाई क्या होती है जिससे लेथ मशीन पर काम किया जा सके? <laughs> अब देखो वर्क पीस की मुझे वो अधिकतम लंबाई बतानी है जिससे कि लेथ मशीन में काम किया जा सके। ध्यान सुनना, पहला केंद्रों के बीच की दूरी, दूसरा है केंद्रों के बीच की लंबाई, दूसरा है केंद्रों के बीच की ऊंचाई है, पहला सॉरी ऊंचाई है, केंद्रों के बीच की लंबाई, मशीन बेड की अधिकतम लंबाई और डायमीटर ऑफ बार। सवाल को लाइन से ध्यान से पढ़िए, वर्क पीस की वह अधिकतम लंबाई जिस पर, तो बच्चों किसी भी वर्क पीस को ज्यादा से ज्यादा आप कहां तक सेट कर सकते हो? तो कहना किसी भी वर्क पीस को हम ज्यादा से ज्यादा उतना सेट कर सकते हैं जितना कि उनके केंद्रों के बीच की लंबाई है। देखो मान लो हम कह रहे हैं केंद्रों के बीच की लंबाई, तो आप ज्यादा से ज्यादा ना इतने में ही तो वो लगा सकते हो, उससे ज्यादा तो नहीं है ना। इसीलिए इसका जो सही आंसर केंद्रों की ऊंचाई गलत हो जाएगा, सही आंसर ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा, केंद्रों के बीच की लंबाई। बच्चा इससे ज्यादा हम लोग किसी भी जॉब को नहीं लगा सकते, इससे लंबा कोई जॉब। मशीन बेड की अधिकतम लंबाई गलत है, मशीन की लंबाई तो ज्यादा भी हो सकती है, मशीन की लंबाई तो ज्यादा भी हो सकती है, लेकिन जितना मशीन की लंबाई है क्या उतना जॉब लंबा लगा सकते हो? नहीं सर, है ना। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट बताइए, पंद्रहवां नंबर बोला ही जा रहा है, पंद्रहवें नंबर सवाल में, पंद्रहवें नंबर सवाल में क्या बोला जा रहा है कि रिवेट व्यास कितना होना चाहिए। पहला आंसर है प्लेट की मोटाई का आधा, दूसरा है प्लेट की मोटाई से कम, अगला है प्लेट की मोटाई से ज्यादा। तो बच्चों याद करो, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि रिवेट का जो व्यास होता है डी, वो होता है सिक्स अंडर रूट टी, है ना, सिक्स अंडर रूट टी ये हमारा फॉर्मूला होता है। तो आप खुद मुझे बताओ, अगर मैं सिक्स अंडर रूट टी को देखूं तो इक्वेशन को देखने के बाद अब जैसे कि मुझे साफ साफ नजर आ रहा है टी का कोई भी मान रख दो, जैसे कि टी का मान मान लीजिए एट एम एम है, अगर टी का मान कितना एट एम एम है, तो एट का अंडर रूट एट और तो डी का मान कितना आ जाएगा सिक्स एम एम। देखो तो आप देखिए ना, कोई भी वैल्यू रख के देखिए तो साफ साफ यहां पता चल रहा है कि जो भी हमारा डी आने वाला है वो कहीं ना कहीं टी से ज्यादा आने वाला है। तो जो भी रिवेट का व्यास होता है दोस्त मेरे, वो हमेशा जो है प्लेट की मोटाई से अधिक होता है, ऑप्शन नंबर सी के साथ, है ना, ध्यान रखना। नेक्स्ट आइए अगला। ओके बच्चों, माई पाठशाला एप्लीकेशन पे ये पूरा फाउंडेशन बैच चलता है सीबीटी वन और सीबीटी टू का, जिसमें आपको बेसिक साइंस इंजीनियर ड्राइंग के साथ साथ ट्रेड का कोर्स भी मिलेगा। ओके, तो बेसिक साइंस इंजीनियर ड्राइंग के साथ साथ ट्रेड भी मिलेगा और आप ये फाउंडेशन बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी ALP Technician की, है ना। तो बच्चों ये दाम सिर्फ आठ सौ चौसठ रुपए में आपको सीबीटी वन और सीबीटी टू के सारे सब्जेक्ट है। ध्यान रखना, एप्लीकेशन जो डाउनलोड करना है वो डाउनलोड करना है माई pathsala. माई pathsala एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, बताइए क्वेश्चन नंबर सोलहवां।
लेथ मशीन के किस भागों में कौन सी ड्राइविंग पुली और बैक गियर हाउसिंग के रूप में काम करता है? आप सवाल को थोड़ा ध्यान से पढ़ो। लेथ के निम्नलिखित भाग में से कौन सा driving pulley, back gear, housing के रूप में कार्य करता है? अब आप मुझे बताओ लेथ मशीन का किस भाग में ड्राइविंग पुली, बैक गियर ये सब लगाए जाते हैं? तो याद रखना लेथ मशीन के लेफ्ट साइड एक बड़ा सा बॉक्स बना होता है, उस बड़े से बॉक्स में ही हमारे सेंटर वेंटर भी लगे होते हैं। है बच्चा, इस बड़े से बॉक्स को हम बोलते हैं हेड स्टॉक। क्या नाम देते हैं? Head stock. इसमें ढेर सारे गियर, ड्राइविंग मैकेनिज्म, बहुत सारी चीजें लगी होती है, है ना। तो ये जो पार्ट होता है बच्चा, इस पार्ट को बताइए हम किस नाम से जाना जाता है? हेड स्टॉक के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी के साथ जाने वाला है, हेड स्टॉक के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है सत्रहवां नंबर, बोला जा रहा है कि चलित घिरनी की गति का पता लगाए। अब देखो ये उसका सवाल है, है ना। कहा जा रहा है कि चलित घिरनी की गति का पता लगाए जब चालक घिरनी की गति 200 आरपीएम है और चलित घिरनी का व्यास इतना इतना है, ठीक है, लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। मैं पहले कुछ चीजें लिख लूं बच्चों। सबसे पहले देखो यहां पर दो वर्ड मैं यूज करूंगा, एक चालक वर्ड और दूसरा चलित वर्ड, ताकि आपको चीजें समझ में आ सके। अब देखो बोला जा रहा है कि चलित घिरनी की गति का पता लगाए, चालक घिरनी की गति दी रही है, चालक घिरनी की गति दी रही है 200 आरपीएम, देख लो, है ना। फिर चालक घिरनी का व्यास भी दिया गया है 20 सेंटीमीटर। अब देखो चालक घिरनी का व्यास 20 सेंटीमीटर, ओके। और इसके बाद देखिए एक और चीज दी रही है, चलित घिरनी का व्यास, सर चलित घिरनी का व्यास दिया गया है 40 सेंटीमीटर, और यहां पर इसकी गति पता लगानी है कि चलित घिरनी की गति कितनी है। जब भी कभी कभी कोई सवाल इस तरह का आए, गियर का आए या घिरनी का आए, पुली का आए, कुछ नहीं करना होता, सिर्फ इनका आपस में मल्टीप्लाई करके ही आंसर निकाल लो। हाँ, तो इनका इनका मल्टीप्लाई और इनका इनका मल्टीप्लाई बराबर होना चाहिए। तो यहां मल्टीप्लाई हो जाएगा 2000 गुणे 20 और यहां पर मल्टीप्लाई हो जाएगा एन गुणे 40। मेरे भाई अगर आप थोड़ा गौर से देखिए तो यहाँ एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, ओके, एन बराबर जो निकाला जाएगा आप चाहे चेक कर लो तो ये कैंसिल आउट भी हो जाएगा 4 से 4, 2 दूनी 4 होता है ना, तो एन बराबर 100 आरपीएम। तो चलित घिरनी के जो आरपीएम आ जाएंगे दोस्त मेरे, वो 100 आरपीएम आ जाएंगे, है ना। हाँ चलो नेक्स्ट आइए, बताइए 18वां नंबर, ईंधन के प्रज्वलन के लिए, ईंधन के जलने के लिए, है ना, कौन सा स्पार्क प्लग या कौन सा स्पार्क प्लग किस इंजन में यूज किया जाता है, है ना, इंजन का कौन सा स्पार्क प्लग किस इंजन में। सर इन्होंने सिर्फ इतना बोला है कि आप बताओ ईंधन के जलने के लिए स्पार्क प्लग का इस्तेमाल किसमें करते हैं। Which of the engine has a spark plug used for ignition of fuel. ईंधन के जलने के लिए बताइए स्पार्क प्लग का इस्तेमाल कहां करते हैं।
तो बच्चों आप मुझे बताओ स्पार्क प्लग का इस्तेमाल हमारे किस इंजन में होता है? तो कहना स्पार्क प्लग का इस्तेमाल होता है हमारे एसआई इंजन में। कौन से इंजन में? एसआई इंजन में, जिसको आप बोलते हैं स्पार्क इग्निशन इंजन, है ना। तो स्पार्क प्लग का जो इस्तेमाल होगा बच्चा वो पेट्रोल इंजन में होगा, क्योंकि पेट्रोल इंजन हमारा एक ऐसा इंजन होता है और इसमें ध्यान रखना स्पार्क प्लग का इस्तेमाल किया जाता है पेट्रोल को जलाने के लिए। नेक्स्ट, घरेलू रेफ्रिजरेटर में सामान्य तौर पे कौन से शीतलक का प्रयोग करते हैं? जो हमारा घरेलू रेफ्रिजरेटर होता है, आप मुझे बताइए उसमें हम लोग सामान्य तौर पे कौन से शीतलक का प्रयोग करते हैं, कौन से कूलेंट का प्रयोग करते हैं, है ना। ध्यान से सुनना बच्चों, जो हमारी फ्रिज वगैरह आती है, टीवी वगैरह, एसी आती है, उसमें बहुत पहले हम लोग आर वन वन है या फिर आर वन टू इन सब का प्रयोग किया करते थे, परंतु R one one R one two में क्लोरीन हो जाने की वजह से ये बड़े नुकसान पहुंचाते हैं, पोल्यूशन को बड़े, वायुमंडल को बड़े नुकसान पहुंचाते हैं। तो याद रखिएगा अब हम लोग जो इस्तेमाल करते हैं वो आर एक सौ चौंतीस ए इस्तेमाल करते हैं। अमोनिया घरेलू कामों में बिल्कुल नहीं इस्तेमाल किया जाता, सी ओ टू भी घरेलू कामों में इस्तेमाल नहीं किया जाता। घरेलू कामों में ध्यान रखना हम आर एक सौ चौंतीस ए का इस्तेमाल करते हैं। आपको पता है ये इसके आगे ए, ए क्यों लगा है, है ना बच्चों, ध्यान रखना ए हम लोग लगाते हैं क्योंकि ये रेफ्रिजरेंट इको फ्रेंडली होता है। इको फ्रेंडली का मतलब होता है जो इन्वायरमेंट का फ्रेंडली हो, एटमॉस्फेयर का फ्रेंडली हो, उसे हम बोलते हैं इको फ्रेंडली रेफ्रिजरेंट। आर एक सौ चौंतीस ए को अगर आप निकालते देखो, मतलब इसका केमिकल फॉर्मूला निकालते देखो, तो याद करो मैंने आपको केमिकल फॉर्मूला बनाना सिखाया था। हम्म, कैसे? चार फ्लोरीन है तो चार हमने फ्लोरीन लगा दिया, ये देखो, और चार फ्लोरीन जैसे ही आपने लगाया तो पूरी संयोजकता बैलेंस हो रही। आप देख लो चाहे कहीं पर भी क्लोरीन लगाने की जगह ही नहीं बची। तो आर एक सौ चौंतीस ए का केमिकल फॉर्मूला बन गया C two H two F four. आप देखो इसमें कहीं पर भी क्लोरीन नहीं आया, कहीं पर भी क्लोरीन नहीं आया, और जहां जहां क्लोरीन नहीं होगा वो सब हमारे कह सकते हो वायुमंडल को नुकसान से नुकसान नहीं होने देंगे। क्लोरीन होगा तो नुकसान होगा ओजोन परत का, है ना। इसीलिए हम लोग आजकल इस रेफ्रिजरेंट का प्रयोग करते हैं अपनी फ्रिजों में, और ध्यान रखना इसे हम लोग इको फ्रेंडली रेफ्रिजरेंट कहते हैं, इको फ्रेंडली, इसलिए लास्ट में ए, ए लगा देते हैं, आर एक सौ चौंतीस ए, है ना। चलिए नेक्स्ट आइए, अमोनिया का इस्तेमाल कहाँ करते हैं? तो कह देना अमोनिया का जो इस्तेमाल होता है वो कोल्ड स्टोरेज में होता है, जहां पर आपको सब्जियां जो है एकदम मस्त रखी जाती है ना कोल्ड स्टोरेज, वहां पर हम लोग अमोनिया इस्तेमाल करते हैं। सर सीओ टू का इस्तेमाल कहाँ होता है? सर सीओ टू का इस्तेमाल होता है तुम्हारा, देखो होता क्या है कि जब हम बर्फ को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं ना, तो बर्फ के भी पिघलने के चांस होते हैं, तो उसे पिघलने से रोकने के लिए हम लोग आसपास एक ठंडक वाला वातावरण इस्तेमाल करते हैं, तो वहां पर हम लोग सीओ टू का इस्तेमाल करते हैं। इसका यूज जो मेनली किया जाता है वो आइस ट्रांसपोर्टेशन में किया जाता है, बर्फ को इधर से उधर ले जाने में किया जाता है, है ना। तो आइस ट्रांसपोर्टेशन, ओके, तो CO2 का जो इस्तेमाल होता है वो आइस ट्रांसपोर्टेशन, तो आइस ट्रांसपोर्टेशन में ध्यान रखना हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं सर, CO2 रेफ्रिजरेंट का इस्तेमाल करते हैं, है ना। चलो नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में कौन सी धातु लोहे का शुद्ध रूप है? आप मुझे बताओ इनमें से कौन सी धातु लोहे का शुद्ध रूप है? लोहा। बच्चों याद रखना जब लोहे के शुद्ध रूप की बात की जाती है, लोहे के शुद्ध रूप की बात की जाती है तो याद रखना लोहे के शुद्ध रूप में ध्यान से सुनना जो मैं बता रहा हूं। सबसे पहले होता क्या है कि जब हम लोग अयस्क लेके आते हैं, हम्म, पृथ्वी की चट्टानों से, बड़ी बड़ी चट्टानों से क्या लेके आते हैं सर, अयस्क लेके आते हैं, जिसको ओर बोलते हैं। तो अयस्क से सबसे पहले जो लोहा बनाया जाता है बच्चा, उसे बोलते हैं हम लोग पिट आयरन, कच्चा लोहा। ध्यान रखना सबसे पहला जो लोहा आता है वो पिट आयरन होता है। पिट आयरन ध्यान रखना सबसे अशुद्ध रूप होता है। तो सबसे अशुद्ध रूप पूछा जाए कि सबसे अशुद्ध रूप कौन सा होता है, तो आपको बताना है पिट आयरन होता है सर, सबसे अशुद्ध रूप। ओके, फिर इसको हम शुद्ध करेंगे, तो शुद्ध करने के बाद बताइए कौन सा आयरन बनता है, कास्ट आयरन बनता है, कास्ट आयरन है ना। और कास्ट आयरन के बाद हमारा जो अगला आयरन बनता है बच्चा, वो हमारा होता है रॉट आयरन, पिटवा लोहा जिसको बोलते हैं। तो बच्चों ये जो रॉट आयरन है ये सबसे शुद्ध रूप होता है। तो तुमसे एग्जाम में पूछा जाए कि लोहे का सबसे शुद्ध रूप क्या है, तो रॉट आयरन बताइए। सबसे अशुद्ध रूप पूछा जाए पिट आयरन बताइए, है ना। तो इन्होंने क्या बोला है सर, सबसे शुद्ध रूप पूछा है, तो आंसर बताइए किसके साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा, रॉट आयरन के साथ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आइए। ओके बच्चा अगला सवाल लिखा है, पीएल लाइट बताइए किसका मिश्रण होता है। पीएल लाइट बताइए किसका मिश्रण होता है। पीएल लाइट एक ऐसा कंपोनेंट होता है जो आयरन को सॉफ्ट बनाता है, आयरन को सॉफ्ट बनाने वाला कंपोनेंट है पीएल लाइट, ध्यान रखना। अच्छा अब बात करते हैं पीएल लाइट में होता क्या है। पीएल लाइट आयरन को सॉफ्ट बनाता है, ये दो चीजों का मिश्रण होता है भैया पीएल लाइट, एक होता है फेराइट और दूसरा होता है सीमेंटाइट। तो फेराइट और सीमेंटाइट इन दोनों का जो मिश्रण होता है that is called PL light, है ना। उसी को बताइए किस नाम से जाना जाता है, पीएल लाइट। सर फेराइट कितना होता है, फेराइट होता है 87.5% और सीमेंटाइट कितना होता है, साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट। ओके, तो पीएल लाइट ध्यान रखना दो चीजों का मिश्रण होता और एक होगा फेराइट दूसरा होगा सीमेंटाइट। पीएल लाइट पता है मटेरियल को सॉफ्ट बनाता है, है ना। और ध्यान रखना पीएल लाइट जो है कब बनता है, जब हम लोग स्लो कूलिंग करते हैं। तो लोहे को तेजी से गर्म करने के बाद जब आप धीमे धीमे ठंडा करते हो, स्लो कूलिंग करते हैं, तब हमारा पीएल लाइट बनता है। और पीएल लाइट जब बनेगा तो बताइए मटेरियल कैसा हो जाएगा, सब मटेरियल हो जाएगा सॉफ्ट।
तो पियलाइट दो चीजों का मिश्रण होता है, एक फेराइट दूसरा सीमेंटाइट। तो फेराइट कहाँ है भैया, फेराइट? हम्म, ओके, तो आंसर ऑप्शन नंबर देखो डी के साथ जाने वाला है, फेराइट प्लस सीमेंटाइट के साथ। चलो आगे बढ़िए, नेक्स्ट बताइए बाईसवां नंबर, जहाज का वह भाग जो हमेशा पानी के नीचे रहता है, जहाज का वह भाग बताइए जो हमेशा पानी के नीचे रहता है। ये सवाल रिपीटेड क्वेश्चन है कई बार बच्चों, ध्यान रखना, कई बार ये क्वेश्चन आया है और इसका एक ही उत्तर सही होता है कि जहाज का वह भाग जो पानी के नीचे होता है वो समुद्र के पानी के पास कांटेक्ट में होगा, और समुद्र के पानी में होता है नमक, तो नमक होने की वजह से वो पार्ट जो है वो जल्दी जल्दी जो है जंग में बदलता है, है ना। तो जंग नहीं लगती क्योंकि खारा पानी है, गलत। जंग नहीं लगती क्योंकि ठंडा पानी है, तेजी से जंग लगती है क्योंकि यह पानी खारा है, यह सही उत्तर जाएगा। ओके, तो जो नीचे वाला पार्ट होता है वो जंग लगने में काफी मदद करता है पानी, है ना। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा, तेजी से जंग लगता है क्योंकि यह पानी खारा होता है। नेक्स्ट आइए तेईसवां, यह एक सूचमापी है, यह एक सूचमापी कौन सा, माइक्रोमीटर में पॉइंट जीरो तीन एम एम की ऋणात्मक त्रुटि है, है ना, और पच्चीस दशमलव पांच एम एम की रीडिंग दर्शाता है। तो सही मान बताओ बच्चों, देखो सही मान का, ट्रू वैल्यू का फॉर्मूला क्या होता है, जब आपको ट्रू वैल्यू निकालनी हो तो कह देना जो आपने मेजर्ड वैल्यू निकाली है उसमें आप एरर घटा दो, ये फॉर्मूला होता है। ध्यान रखिएगा इस बात को, कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। ट्रू वैल्यू निकालने का ये फॉर्मूला होता है मेजर्ड वैल्यू माइनस एरर, है ना। लेकिन हाँ, ये जो एरर आपको रखना है ना वो चिन्ह सहित रखना है। अगर पॉजिटिव एरर है तो प्लस में, नेगेटिव एरर है तो माइनस में, बस। तो बच्चों ट्रू वैल्यू आपको निकालनी है, मेजर्ड वैल्यू कितनी है पच्चीस दशमलव पांच दो माइनस एरर, एरर है point zero three M M, point zero three M M, but error चूंकि नेगेटिव में है इसलिए माइनस का point zero three M M रखना होगा, है ना। तो चीजें एकदम सटीक याद कीजिए और सही बीमा बताइए कितनी होनी चाहिए। तो बच्चों ट्रू वैल्यू की बात करते हैं कि ट्रू वैल्यू कितना होना चाहिए। आप इसको ऐसे कर दीजिए तो जोड़ दीजिए तो आंसर जो मुझे दिखाई दे रहा है वो पच्चीस दशमलव पांच पांच एम एम नजर आ रहा है, पच्चीस दशमलव पांच पांच एम एम। तो आंसर बताइए किसके साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी वाले उत्तर के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी के साथ। ठीक है दोस्त, तो एरर में आपको माइनस और प्लस सहित रखना है। अगर वो पॉजिटिव एरर होता तो प्लस में रखते, नेगेटिव एरर है तो माइनस में रख दीजिए। चलो नेक्स्ट आइए, ओके, चौबीस नंबर सवाल देखिए, कार्नॉट ऊष्मा पंप का सवाल है। कार्नॉट ऊष्मा पंप दो टेम्परेचर पे काम कर रहा है और इसका बताइए सीओपी क्या होना चाहिए, इसका सीओपी क्या होना चाहिए, है ना। देखो यहां पर एक फॉर्मूला तुम्हें याद होना चाहिए पंप की सीओपी का। ओके, तो पंप की सीओपी का जब आपसे फॉर्मूला पूछा जाता है कि पंप की सीओपी का फॉर्मूला क्या होता है, तो हाइयर टेम्परेचर ऊपर होता है divide by higher minus lower, ये नीचे होता है, है ना। ये पंप की सीओपी है। अगर यही क्वेश्चन रेफ्रिजरेटर की सीओपी का आता तो बताइए रेफ्रिजरेटर की सीओपी का फॉर्मूला क्या होता है, तो ऊपर हमारा हो जाता लोअर टेम्परेचर और नीचे हो जाता हाइयर माइनस लोअर, बस। ठीक है बच्चा। अब मेन बात यह है कि हम इसे रखें कैसे। तो बच्चों जब भी कभी ये फॉर्मूला रखा जाते हैं तो हमेशा इसको कन्वर्ट कर लिया जाता है केल्विन में, बिना केल्विन के आंसर नहीं आएगा। तो 27 डिग्री सेंटीग्रेड का बताइए केल्विन कितना हो जाएगा, दो सौ तिहत्तर जोड़ दो तीन सौ केल्विन, तीन सौ सत्ताईस में दो सौ तिहत्तर जोड़ दो छह सौ केल्विन। हम्म, हमें फॉर्मूला कौन सा इस्तेमाल करना, हमें पंप वाला इस्तेमाल करना है क्योंकि पंप की बात की जा रही है। तो पंप वाले में ऊपर हाइयर टेम्परेचर है, मतलब ऊपर है 600 केल्विन और नीचे देखो क्या है सर, नीचे है 600 माइनस तीन सौ। तो मेरे भाई 600 माइनस तीन सौ बताइए कितना होगा, तो कहना 600 माइनस तीन सौ तो नीचे 300 ऊपर 600, इसलिए आंसर दो, है ना। तो पंप की सीओपी का जो करेक्ट उत्तर जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा, दो के साथ। चलो नेक्स्ट आइए। ओके, पच्चीसवां नंबर सवाल, ये हमारा वेल्डिंग का सवाल है। देखिए क्या कहता है बच्चों, सवाल ये बोला जा रहा है कि ऑक्सीकारक ज्वाला के मामले में ऑक्सीजन और एसिटिलीन का अनुपात क्या होना चाहिए। फ्लेम, आपको पता है फ्लेम कितने तरह की होती है, तो याद रखना फ्लेम हमारी तीन तरह की होती है। सर सबसे पहली फ्लेम होती है जिसको बोलते हैं न्यूट्रल फ्लेम, है ना। दूसरा जो फ्लेम होती है उसको बोलते हैं हम लोग ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम, और ध्यान रखना तीसरी जो फ्लेम होती है उसे बोलते हैं कार्बोराइजिंग फ्लेम। तीन तरह की फ्लेम होती है वेल्डिंग करते समय, तीन तरह की फ्लेम इस्तेमाल की जाती है मेनली है, और होती एक और है लेकिन मेनली अभी तीन तरह की याद कर लो। एक होता है हमारा न्यूट्रल, एक होता है ऑक्सीडाइजिंग, और कार्बोराइजिंग को हो सकता है आपने ये वाला नाम भी सुना हो, रिड्यूसिंग फ्लेम। कई बार इसको हम लोग एक और नाम से भी जानते हैं, रिड्यूसिंग फ्लेम। तीन तरह की फ्लेम होती है बच्चा। सर न्यूट्रल फ्लेम क्या होती है? न्यूट्रल फ्लेम का मतलब ये होता है बच्चा कि जिसमें ऑक्सीजन और एसिटिलीन इन दोनों का जो अनुपात है वो बराबर बराबर हो, that is called my neutral flame, है ना। ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम वो होती है जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा हो, ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा होना चाहिए। ऑक्सीजन की मात्रा 1.5 और रेशियो एसिटिलीन 1, ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा होना चाहिए। और रिड्यूसिंग फ्लेम क्या होती है सर? रिड्यूसिंग फ्लेम वो फ्लेम होती है जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा कम हो, ऑक्सीजन की मात्रा कम हो मतलब 0.9 रेशियो 1।
ठीक है, तो बताइए इसका सही उत्तर किसके साथ जाएगा? क्योंकि इन्होंने बोला था ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम के बारे में, तो ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में ऑक्सीजन और एसिटिलीन का अनुपात इतना होता है 1.5 रेशियो 1। हम्म, सही है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है वेल्डिंग ऐनक किसके द्वारा प्रयोग किए जाते हैं? बच्चों वेल्डिंग ऐनक, वेल्डिंग ऐनक का मतलब ये होता है कि वेल्डिंग करते समय आप चश्मा लगा लो, है, तो वेल्डिंग करते समय चश्मा लगाया जाता है, खास तौर से gas welding, arc welding, even welding joint की जब चिपिंग करते हैं, चिपिंग का मतलब होता है कि वेल्डिंग ज्वाइंट जब बन जाता है तो उसकी जब सफाई वफाई करते हैं ना, तो कई बार हम लोग सफाई करते समय भी ऐनक लगाते हैं, है ना, क्योंकि बहुत सारे छोटे छोटे कण होते हैं जो हमारे आंख के अंदर भी जा सकते हैं, है ना। तो ध्यान रखना इन प्रोसेस में हम लोग वेल्डिंग ऐनक का प्रयोग करते हैं, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहा है, both A and B. Next time 27 number, case hardening के लिए उपयुक्त प्रक्रिया है, which of the following process is not used for case hardening. आप बताओ इनमें से कौन सी प्रक्रिया केस हार्डनिंग के लिए उपयुक्त नहीं है, है ना। बच्चों केस हार्डनिंग क्या होती है मैंने बताया था, जैसे कि मान लीजिए ये तुम्हारे पास कोई जॉब है और इस जॉब को हम ऐसा बनाना चाहते हैं कि इसकी सतह हार्ड हो जाए, इस जॉब को हम ऐसा बनाना चाहते हैं इसकी क्या हार्ड हो जाए, सतह, और अंदर ये जो है वो टफ रहे। तो बच्चों सतह को जब हमें हार्ड करना होता है तो बाहर से हमें कुछ मटेरियल का पेनिट्रेशन करना होता है, जैसे कि कार्बन, जैसे कि नाइट्रोजन, है ना। तो कार्बन और नाइट्रोजन का पेनिट्रेशन करके हम इसको हार्ड बना सकते हैं। तो कार्बोराइजिंग में हम लोग कार्बन का पेनिट्रेशन करते हैं, नाइट्राइडिंग में नाइट्रोजन का, और जब साइनाइडिन आता है तो साइनाइडिन में कार्बन और नाइट्रोजन दोनों का पेनिट्रेशन कर देते हैं। तो ये सब हमारी केस हार्डनिंग है, ये तीनों प्रोसेस केस, लेकिन नॉर्मलाइजिंग केस हार्डनिंग नहीं है, नॉर्मलाइजिंग केस हार्डनिंग नहीं है, ये एक तरह का हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस होता है। तो केस हार्डनिंग के लिए अउपयुक्त प्रक्रिया is not used for case hardening. तो ऊपर वाली तीन केस हार्डनिंग है, लेकिन ध्यान रखना नॉर्मलाइजिंग जो है वो केस हार्डनिंग नहीं है, है ना। ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आइए, वी बेल्ट में बताइए गरारी के बीच का कितना एंगल होता है। आपने वी बेल्ट ड्राइव सुना है ना, है वी बेल्ट में पता क्या होता है? देखो मैं आपको बताऊं, जैसे कि मान लीजिए मैं आपके सामने इस तरह से ये एक वी बेल्ट बनाया, तो वी बेल्ट में इस तरह से खांचे वाले बेल्ट यूज किए जाते हैं, ऐसे खांचे वाले, हम्म वी बेल्ट में ऐसे खांचे वाले बेल्ट यूज किए जाते हैं, और वी बेल्ट में इस तरह से फिर बेल्ट पहनाई भी जाती है, ऐसे बेल्ट पहनाई जाती है ऐसे, है ना। ध्यान रखना वी बेल्ट ड्राइव में बेल्ट हमेशा साइड सिरों को छूती है, कभी बॉटम को नहीं छूती है। ये पूछा भी जाता है क्वेश्चन कि वी बेल्ट ड्राइव में पट्टा किसे छूता है, ऑप्शन आएगा कि बॉटम, ऑप्शन आएगा साइड से, इस तरह से तीन चार ऑप्शन बनाएगा। तो याद रखना वी बेल्ट ड्राइव में हमारा जो भी हमारा बेल्ट होती है वो केवल साइड को छूती है, कभी बॉटम को नहीं छूती। तो बच्चों ये जो एंगल होता है ना बीच का, इंक्लूडेड एंगल, इसे हम टू अल्फा के नाम से जानते हैं। और वी बेल्ट ड्राइव में ये टू अल्फा जो होता है वो 30 से 40 डिग्री रखा जाता है, 30 से 40 डिग्री रखा जाता है। ऑप्शन नंबर जाएगा बी वाले उत्तर के साथ, है ना। नेक्स्ट आइए। ओके बच्चों, माई pathshala एप्लीकेशन पे ये गारंटी बैच भी स्टार्ट है। जो भी बच्चे जीडीसी की तैयारी कर रहे हैं वो alp technician का गारंटी बैच ले सकते हैं। बच्चों इस बैच में आपको पूरी तैयारी कराई जाएगी, पूरा का मतलब पूरी तैयारी कराई जाएगी माई pathshala एप्लीकेशन पे। ओके, या फिर आप इस नंबर पे भी फोन करके अपने बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। जब भी कभी माई pathshala एप्लीकेशन पे कोई भी बैच आपको ज्वाइन करना हो तो एक कोड लगाइए यूडी टेन, इससे आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा और ठीक ठाक डिस्काउंट मिलेगा। अच्छा नहीं है कि बहुत वो मिलेगा, लेकिन ठीक ठाक मिलेगा। चलो उनतीस नंबर सवाल देखिए, रिवेट की पंक्तियों के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? रिवेट की पंक्तियों के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? बच्चों जैसे कि मान लीजिए मैंने एक ये रिवेट ज्वाइंट बना के दिखाया, हम्म मान लीजिए मैंने इस तरह से एक रिवेट ज्वाइंट बना के दिखाया, ये रिवेट की पंक्तियां हो गई, अभी मैं इसमें रिवेट भी लगाऊंगा, ये रिवेट की पंक्तियां हो गई ऐसे। बच्चों इसमें मैंने देखो इस तरह से रिवेट लगा दिया, पहली रिवेट, दूसरी रिवेट, तीसरी रिवेट, पहली रिवेट, दूसरी रिवेट, तीसरी रिवेट, पहली रिवेट, दूसरी रिवेट, तीसरी रिवेट, पहली रिवेट, दूसरी रिवेट, तीसरी रिवेट। ये मैंने रिवेट ज्वाइंट आपको बनाते दिखाया। बच्चों अगर ये रिवेट ज्वाइंट है मेरा तो ध्यान रखिएगा रिवेट ज्वाइंट में दो लगातार रिवेटों के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? तो याद रखना दो लगातार रिवेटों के बीच की दूरी को बोला जाता है पिच, पिच। और दो लगातार रिवेट लाइन के बीच की दूरी को क्या बोला जाता है? तो ध्यान रखना दो रिवेट लाइन के बीच की दूरी को बोला जाता है बैक पिच, पीबी। क्या बोला जाता है? Back pitch. ओके, तो रिवेट पंक्तियों के बीच की दूरी को क्या बोला जाता है? सर बैक पिच के नाम से जाना जाएगा, ऑप्शन नंबर डी के साथ। ओके, हाँ हाँ सर, हम्म हम्म बताइए बताइए।
हेलो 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 अरे हाँ ये कह रहे हैं कि अवस्थी नर्सिंग होम जो हम पहुँच रहे हैं।
ठीक है ठीक है, मैं फोन कर देता हूँ। ओके चलो ये वाला सवाल ट्राई कीजिए बच्चों। अगला सवाल आपके सामने है, कास्ट आयरन में विद्यमान, है ना, कास्ट आयरन में विद्यमान, एक सेकेंड बस रुकिए, मैं छोटा सा फोन कर दूं। ओके, कास्ट आयरन में विद्यमान कार्बन रासायनिक संयोजित रूप से हो सकता है, मतलब कास्ट आयरन में, हेलो वो पहुंच रहे हैं, तुम चली जाओ,
हेलो। ठीक।
मैं तुम्हें नंबर मैसेज करते रहूँ।
ठीक, कहाँ पहुँचे, कहाँ निकल गए हैं?
हाँ निकल रहे,
ठीक है, तो उन्हें आने में टाइम लगेगा ना।
नहीं नहीं पहुंच रहे होंगे, बाइक चला रहे थे। ठीक है, अब देखो ये वाला सवाल क्या बोला जा रहा है, एक सेकेंड बस।
ओके चलो, तो बच्चों बोला जा रहा है कि कास्ट आयरन में विद्यमान कार्बन रासायनिक रूप से संयोजित हो सकता है, ना। याद रखना जब भी कभी आयरन और कार्बन का बॉन्डेड फॉर्म पूछा जाता है कि बताइए आयरन और कार्बन का बॉन्डेड रूप क्या है, बॉन्डेड फॉर्म क्या है, तो आप याद रखिएगा आयरन और कार्बन का जो बॉन्डेड फॉर्म होता है वो होता है आयरन कार्बाइड Fe3C। Okay, तो Fe3C को हम किस नाम से जानते हैं सर? Fe3C को बोला जाता है बच्चों आयरन कार्बाइड। ये हमारा आयरन कार्बाइड है और बच्चों इसी आयरन कार्बाइड को हम लोग टेक्निकल वर्ल्ड में जो नाम देते हैं वो नाम देते हैं सीमेंटाइट, है ना। क्या बोला जाता है? सीमेंटाइट। बच्चों सीमेंटाइट में दो चीजें होती है, एक आयरन होता है, दूसरा कार्बन होता है। सीमेंटाइट में ध्यान रखना आयरन की मात्रा कोई पूछे तो तिरानवे दशमलव पांच परसेंट बतानी है और कार्बन की मात्रा कोई पूछे तो छह दशमलव पांच परसेंट बतानी है। ओके, तो जो भी हमारे पास कह सकते हो बॉन्डेड फॉर्म होता है वो सीमेंटाइट के फॉर्म में जाना जाता है। आयरन और कार्बन का बॉन्डेड फॉर्म वेरी इंपॉर्टेंट है, आयरन और कार्बन का बॉन्डेड फॉर्म नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट इकतीस नंबर, निम्नलिखित में से किस मशीन में कर्तन के दौरान कर्तन उपकरण स्थिर रहता है जबकि वस्तु आगे पीछे करती है, है ना। बताइए इनमें से वो कौन सा प्रोसेस है जिसमें कटिंग टूल स्थिर रहता है जबकि वस्तु आगे पीछे करती है। आंसर देखिए क्या लिखा है, planer, shaper, grinding wheel, milling. बच्चों मिलिंग में टूल स्थिर नहीं रहता, जबकि मिलिंग में तो टूल ऐसे घूमता रहता है। मिलिंग ऑपरेशन में टूल ऐसे घूमता रहता है। बोलिए, ग्राइंडिंग में भी टूल घूमता है, सेपर में तो टूल आगे पीछे करता है, लेकिन हाँ प्लेनर एक ऐसी मशीन होती है जिसमें टूल हमारा स्थिर रहता है और वर्क पीस को हम आगे पीछे कर कर कटाई करते हैं, है ना। वर्क पीस को हम लोग आगे पीछे कर कर कटाई करते हैं। इसीलिए आप कह सकते हैं कि इनमें से कौन सा ऐसा प्रोसेस है जिसमें कटिंग टूल स्थिर है जबकि वस्तु आगे पीछे करता है, कह देना प्लेनर। ऑप्शन नंबर एटी सेवन। अगला क्वेश्चन बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बत्तीस ये है कि एक विशिष्ट वर्नियर कैलिपर में वर्नियर स्केल के पचास विभाजन मुख्य स्केल के उनचास का स्थान लेते हैं। देखो वर्नियर स्केल के पचास डिवीजन मुख्य स्केल के उनचास का वो स्थान लेते हैं। जब ऐसी लाइन बोली जाती है ना तो यहां से सीधा सीधा लीस्ट काउंट समझ में आ जाता है बच्चा। अगर मैं इस वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट देखूं कि कितना लीस्ट काउंट हुए, तो देखो बोला जा रहा है ना वर्नियर स्केल के पचास विभाजन, तो वर्नियर स्केल के पचास विभाजन है तो सीधा सीधा लीस्ट काउंट हो जाएगा एक बटे पचास। वर्नियर स्केल के जो डिवीजन होते हैं वही लीस्ट काउंट होता है। फिर ये बोला जा रहा है कि छड़ का मापन करते समय मुख्य स्केल की रीडिंग चौबीस एम एम है, मुख्य स्केल की रीडिंग चौबीस एम एम है और बीसवां स्केल विभाजन के संपाती आता है, बीसवां स्केल संपाती आता है और रीडिंग देखिए चौबीस एम एम है। तो बच्चों जो छड़ का व्यास माना जाएगा ना वो पता है क्या होगा, एक तो मेन स्केल रीडिंग प्लस आपका जो संपाती वाला हिस्सा है वो रखते हैं। अब देखो संपाती वाला हिस्सा कौन सा है, संपाती वाला खाना रखते हैं और इंटू बताइए क्या कर देते हैं बच्चा, लीस्ट काउंट कर देते हैं। तो ये हमारा फॉर्मूला होता है उसको निकालने का बच्चों, इसको याद रखना। तो मेन स्केल रीडिंग कितनी है सर, 24। संपाती वाला खाना कितना है सर, संपाती वाला खाना है यहां पर आहा बीसवा, और लीस्ट काउंट कितना है एक बटे पचास। ये देखो, तो आप मुझे बताओ इधर इसको सॉल्व करते देखो तो दो बटे पांच यानी जीरो पॉइंट फोर, तो चौबीस दशमलव फोर ये इसका सही आंसर जाएगा। ओके, तो चौबीस दशमलव फोर ये इस सवाल का सही उत्तर चला जाएगा। आप देख पा लेते होंगे कैसे मैंने सवाल को सही आंसर किया। ठीक है, तो सवाल बड़ा प्यारा था और कुछ नहीं करना था, बस थोड़ा सा हमने दिमाग लगाया, सवाल हमारा सॉल्व हो गया। बीस गुणे एक बटे पचास कर दिया और जैसे ही बीस गुणे एक बटे पचास किया दो बटे पांच आया, जो दो बटे पांच कितना होता है जीरो पॉइंट फोर, है ना। ये वन ईयर कैलिपर का सवाल था। तैतीस देखिए, जो एक सिलेंडर के बाहरी सतह पर एक सीधी रेखा हीरे के आकार का पैटर्न बनाने की प्रक्रिया को संदर्भित करता है। बच्चों आपने कई बार देखा होगा कि जैसे कि मान लीजिए तुम्हारे पास ये कोई वर्क पीस है या सिलेंड्रिकल आकार का है, तो इसमें पकड़ को मजबूत करने के लिए हम लोग एक हीरे जैसी आकृति है, हीरे जैसी आकृति बनाते हैं ऐसी, याद है नहीं याद है बच्चों? इसको किस नाम से जाना जाता है? That call is knurling. इस प्रोसेस को बोला जाता है नर्लिंग। तो पकड़ को मजबूत करने के लिए हम लोग बताइए उसमें क्या करते हैं सर? नर्लिंग प्रोसेस करते हैं, है ना। नर्लिंग प्रोसेस दो तरह का होता है। अगर आपने ऐसे नर्लिंग की है that is called my straight knurling, ये हमारी स्ट्रेट नर्लिंग होती है। और बच्चों अगर ऐसे की है तो बच्चों इसको बोलते हैं हम लोग डायमंड नर्लिंग। तो पकड़ को मजबूत करने के लिए हम लोग प्रोसेस करते हैं that is called knurling, है ना, straight knurling, diamond knurling. Next आइए, यदि एक पट्टा चालन में दोनों पुलियों के घूमने की दिशा समान है तो बताइए किस तरह का चालन है? सर दिशा समान है बच्चों। अगर ये ओपन बेल्ट ड्राइव होता तो ओपन बेल्ट ड्राइव ऐसे ही तो होता, कुछ ऐसे ऐसे, है ना, ऐसे होता। देखो ओपन बेल्ट ड्राइव में अगर ये डायरेक्शन क्लॉकवाइज है तो इसकी डायरेक्शन भी क्लॉकवाइज होती है। तो डायरेक्शन अगर सेम है तो कंफर्म वो ओपन बेल्ट ड्राइव होगी, है ना। तो ओपन बेल्ट ड्राइव में डायरेक्शन ध्यान रखना कैसी होती है दोस्त मेरे, समान डायरेक्शन होती है। और यही क्रॉस बेल्ट ड्राइव होती तो डायरेक्शन बताइए कैसी होती सर, अपोजिट होती है। ओके नेक्स्ट आइए। ओके, शाफ्ट में एक अर्ध गोलाकार डिस्क और गोलाकार रिसेस में फिट की जाती है, बताइए वो कौन सी टी है? बच्चों जब हम लोग टी और कपलिंग वाला चैप्टर पढ़ते हैं तो टी और कपलिंग वाले चैप्टर में हमें वहां टी लगानी पड़ती है। बच्चों एक टी ऐसी भी आती है जो इस तरह से गोलाकार सेगमेंट की बनाई जाती है, है ना सर। जो टी ऐसे गोलाकार सेगमेंट की बनाई जाती है ऐसे, सर जो टी ऐसे गोलाकार सेगमेंट की बनाई जाती है उसका एक नाम भी होता है, उसको बोला जाता है वुडरफ टी। क्या नाम से जाना जाता है उसको? वुडरफ टी। तो वुडरफ टी ऐसे सर्कुलर सेगमेंट की टी होती है, है ना। तो आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ वुडरफ टी। पैरेलल टी नहीं होती, पैरेलल टी का मतलब होता है पैरेलल, कोई टेपर भी नहीं। जिब हेड टी में हम लोग एक तरफ पंख लगाते हैं, देखो पैरेलल टी ऐसी होगी, जिब हेड की कुछ इस तरह की होगी, ऐसे ऐसे। और फीदर टी जो होती है वो दोनों तरफ पंख लगाए जाते हैं, यानी एक तरफ भी और दूसरी तरफ भी ऐसे, है ना। लेकिन वुडरफ टी जो होती है वो इस तरह से कुछ होती है। नेक्स्ट, धनात्मक परिचालन कौन सा है? बच्चों धनात्मक का मतलब होता है कि एक ऐसी ड्राइव जिसमें स्लिप ना हो, है ना। तो याद रखना वो ड्राइव जिसमें स्लिप का मान जीरो होता है, जिसमें स्लिप जीरो होता है सर उसको बोलते हैं पॉजिटिव ड्राइव। याद रखना जिसमें स्लिप जीरो होती है वो हमारी पॉजिटिव ड्राइव होती है। जैसे कि गियर ड्राइव, जैसे कि चैन ड्राइव, इसमें स्लिप जीरो होती है। तो गियर ड्राइव हमारी पॉजिटिव ड्राइव है, क्यों भैया? क्योंकि इसमें स्लिप जीरो होगी। ओके, पट्टा और रस्सी सर इन दोनों में स्लिप जीरो नहीं होगी, और स्लिप जीरो नहीं होगी तो बताइए इनको हम लोग कौन सी ड्राइव के नाम से जानेंगे? नेगेटिव ड्राइव बोलेंगे। सर जो चैन ड्राइव होती है वो भी तुम्हारी जो है पॉजिटिव ड्राइव होती है, है ना। नेक्स्ट आइए सैंतीस, ऑस्टेनाइट में लोहे को में कार्बन का एक ठोस विलयन होता है। ऑस्टेनाइट लोहे में कार्बन का एक ठोस विलयन होता है, बताइए किस नाम से जाना जाता है? सीधा सीधा हिसाब किताब समझो, इन्होंने बोला है कि ऑस्टेनाइट को हम किस नाम से जानते हैं, है ना। तो याद रखना अल्फा आयरन को हम लोग फेराइट के नाम से जानते हैं। अल्फा आयरन को किस नाम से जानते हैं? Ferrite. Alpha iron is also called ferrite. लेकिन जब गामा आयरन की बात आती है बच्चों, तो गामा आयरन को हम लोग ध्यान रखना ऑस्टेनाइट के नाम से भी जानते हैं। तो ऑस्टेनाइट के नाम से बताइए किस नाम से किसको जानते हैं? सर गामा आयरन को जानते हैं, है ना। ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आइए, इस्पात में बढ़ती कार्बन की मात्रा के साथ अल्टीमेट स्ट्रेंथ और डक्टिलिटी, देखो एक चीज तो कंफर्म है, एक चीज तो कंफर्म है कि जैसे जैसे हम कार्बन बढ़ाते हैं तो बच्चों उसकी हार्डनेस बढ़ती है। उसकी क्या बढ़ती है सर? हार्डनेस बढ़ती है, है ना। अब आप बताओ जिस जॉब की हार्डनेस बढ़ जाएगी तो उसकी डक्टिलिटी क्या हो जाएगी? तो कहना सर उसकी डक्टिलिटी कम हो जाएगी। ले रहे हाँ, उसकी जो स्ट्रेंथ है, ताकत है, वो ताकत क्या हो जाएगी? तो कह देना स्ट्रेंथ तुम्हारी बढ़ जाएगी। तो इस्पात में कार्बन की मात्रा बढ़ाने से उसकी जो परम स्ट्रेंथ है, अल्टीमेट स्ट्रेंथ है, वो बढ़ जाएगी, डक्टिलिटी कम हो जाएगी। इसलिए इस सवाल का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए के साथ जाना चाहिए, है ना। नेक्स्ट आइए अगला, बच्चों अगला सवाल देखिए, क्या इंपॉर्टेंट करो पहले इसको। ये आईटीआई लेवल के जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे वो एनपीसीआईएल का पेपर हो, है इसरो का पेपर हो, इसके अलावा जो है एनसीएल का पेपर हो, जितने भी आईटीआई लेवल पे एग्जाम होते हैं सब में ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है, रिपीटेड कई बार रिपीट क्वेश्चन है, इसको इंपॉर्टेंट कर लेना। यदि मिलिंग कटर की चाल 35 मीटर पर मिनट है, स्पीड इन्होंने आरपीएम 400 दे दिया तो व्यास बताना है। बच्चों यहाँ पर कटिंग स्पीड का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा क्योंकि मीटर पर मिनट है, इसलिए पाई डी एन बटे एट हजार लगाना होगा, क्योंकि मीटर में ना, मीटर का मतलब 1000 से डिवाइड करा दो। सर कटिंग स्पीड 35 है अरे और गुणे 8000, तो 8000 को हम उठा के यहां कर ले रहे हैं। पाई की वैल्यू को मैं बाईस बटे सात रख दूं और डी की वैल्यू कितनी है, डी की वैल्यू मुझे निकालनी है। और बच्चों एन का मान कितना है, एन का मान है 400। अब आप ये देख लो पहले कि इसको सॉल्व करना क्या पॉसिबल है, जैसे कि पैंतीस वैंतीस क्या कट रहा है, है ना, तो बाईस बटे सात और यहाँ पैंतीस सर कट नहीं रहा है, किसी भी तरह से कट नहीं हो रहा, उल्टा मल्टीप्लाई हो जा रहा है। तो एक काम करते हैं ना, मल्टीप्लाई हो जा रहा है तो क्या मतलब है फिर बाईस दशमलव सात रखने, बाईस बटे सात रखने का, आप सीधा सीधा तीन दशमलव एक चार रख दीजिए, वो ज्यादा बेटर पड़ेगा। <laughs> है, है कि नहीं? मैं तो कह रहा हूं तीन दशमलव एक चार भी मत रखिए, आप कहीं ना कहीं तीन के आसपास रख दीजिए। चलो कोई नहीं, अभी सॉल्व करा के देखते हैं। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल है ना। बच्चों आपको मैं बता दूं यहां पर जो है चार है, तो डी बराबर जाने वाला है 350 ऊपर, 350 ऊपर है ना। और देखो यहां पर आप कह सकते हैं कि ये चार ती बारह या फिर दो से कैंसिल कर दीजिए, काम करिए इसको दो से कैंसिल कीजिए, दो और यहां पांच, तो पैंतीस गुणे पांच कर लो, तो पैंतीस गुणे पांच हो जाएगा पैंतीस पंच पांच पंचे पच्चीस, दो पांच तीन पंद्रह, दो सत्रह, और यहां पर हो जाएगा छह दशमलव दो आठ, यानी एक सौ पचहत्तर डिवाइड बाई छह दशमलव दो आठ, इसको सॉल्व करना पड़ेगा, है ना। अब ये सॉल्व होता है तो ठीक, नहीं होता तो आपको देखना पड़ेगा। तो पांच से तो कैंसिल होने वाला नहीं, मुझे नहीं लगता कि ये किसी से सॉल्व होगा, लेकिन ये कितनी बार जाएगा लगभग, तो तीस सर तीस छक्का एक सौ अस्सी, तीन छन एक सौ अस्सी, तीस के आसपास वाला उत्तर सही होगा, आप चेक कर लो चाहे। और मेरे हिसाब से तो इसका आंसर अट्ठाईस जाएगा। अब ये कैलकुलेशन आप करके देखिएगा तो अट्ठाईस उत्तर ही आएगा, है ना, क्योंकि छह दशमलव दो आठ है और अगर हम तीस से छोटी संख्या का मल्टीप्लाई करते हैं तो एक सौ पचहत्तर इजीली मिल जाएगा। और पूरा देखो तीस का मल्टीप्लाई करते हैं, अगर देखो इसमें पूरा तीस का मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर एक सौ अस्सी से ज्यादा जा सकता है, तो ऊपर तो एक सौ पचहत्तर है, तो इसका मतलब ये हुआ कि आंसर तीस से कम होगा और तीस से कम वाला एटी आंसर अट्ठाईस, है ना। नेक्स्ट आइए, निम्नलिखित में से ड्राई मशीनेबिलिटी किसमें की जाती है? ड्राई मशीनेबिलिटी का मतलब जिसमें आप कोई भी किसी भी तरह का लुब्रिकेंट ना यूज करो, कूलेंट ना यूज करो, है ना। तो बच्चों यहां पर आप गौर से देखिए, एल्यूमिनियम में हम लोग जो है लुब्रिकेटिंग ऑयल यूज करते हैं, वो भी कौन सा? तो कह देना एल्यूमिनियम की मशीनिंग करते समय हम मिट्टी का तेल यूज करते हैं, मिट्टी का तेल। बच्चों ढलवा लोहा एक ऐसा सब्सटेंस होता है जिसकी मशीनिंग करते समय हम कोई लुब्रिकेंट नहीं यूज करते। हो सकता है कि कई बार आपको यहां पर एक वर्ड बस देखने को मिल सकता है, ड्राई एयर। तो ड्राई एयर का वर्ड जरूर देखने को मिल सकता है, बाकी और कोई भी हम इसमें यूज नहीं करते, है ना। ओके, तो इसका सही आंसर बी वाले उत्तर के साथ जाएगा। तो बच्चों यहां से मैंने आप लोगों को पूरे 40 क्वेश्चन सॉल्व करा दिए, बहुत ज्यादा मजा आया होगा। और मैं फिर से बता दूं कि अगर आप लोग किसी भी तरह का कोई भी तैयारी करना चाहते हैं जो कि Mechanical Trade Special है, मैं आपको बता दूं अगर आपकी ट्रेड फिटर है, आपकी ट्रेड टर्नर है, हम्म, आपकी ट्रेड डीजल मैकेनिक है, आपकी ट्रेड जो है आ, जितनी भी हमारी Mechanical Trade है, आपकी वेल्डर है, आपकी आपकी आरएसी है, हम्म, आपकी जो है हीट इंजन ट्रेड है, हीट इंजन ट्रेड है, उसके अलावा आपकी जो ट्रेड है वो फिटर, टर्नर, मशीनिस्ट ट्रेड है। तो जितनी भी आपकी मैकेनिकल से संबंधित ट्रेड है उसकी क्लास आपको माई pathshala एप्लीकेशन पे मिल जाएगी और वो सारी क्लासें मैंने ली हैं। हालांकि इलेक्ट्रीशियन की भी क्लास है लेकिन वो दूसरे टीचर की है। आपको बेसिक साइंस की भी क्लास मिल जाएगी। तो बच्चों अगर आप ALP की तैयारी को एकदम सिलेक्शन में बदलना चाहते हैं तो माई pathshala पर आपको एक बेहतर अपॉर्चुनिटी है। अच्छे से तैयारी कर आपका कंटेंट बहुत अच्छा तैयार हो जाएगा। ठीक है बच्चा, चलो फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। पढ़ते रहिए, खुश रहिए।